Welcome to OnlyIAS. आज है 2 सितंबर 2020। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के Current Affairs MCQs और देख लेते हैं अपना पहला क्वेश्चन, जो कि particularly vulnerable tribal groups PVTGs के बारे में है। आपसे पूछा ये गया है कि PVTGs को डिटरमाइन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा क्राइटेरिया इस्तेमाल किया जाता है। आपके पास तीन क्राइटेरियाज बताए गए हैं। पहला है very low level of literacy, मतलब वो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते, उनमें जो साक्षरता दर होती है वो बहुत कम होती है। दूसरा है अस्टैग्नेंट और डिक्लाइनिंग पॉपुलेशन, या तो उनकी पॉपुलेशन बढ़ नहीं रही या फिर बहुत ही तेज़ी से नीचे गिर रही है। और तीसरा a pre agricultural level of technology, उनके पास जो तकनीक है वो एग्रीकल्चर के विकास के पहले जो टेक्नोलॉजी पहले ह्यूमंस के पास हुआ करती थी वही है। बताइए कौन सा जो क्राइटेरिया है वो आपको सही लग रहा है जिसको आधार बनाकर PVTGs को डिटरमाइन किया जाता है। अगर आपने अपना सही जवाब सोच लिया हो तो बात करेंगे। यहाँ पर तीन के तीनों क्राइटेरियाज जो बताए गए हैं वो करेक्ट हैं। देखिए न्यूज़ में ये इसलिए रहा है because एक PVTG group का ट्राइबल कम्युनिटी है। PVTG stand for particularly vulnerable tribal group, जिन्हें आप ग्रेट अंडमानीज बोल सकते हैं। ग्रेट अंडमानीज इस टाइप से बिलोंग करने वाली जो इंडिविजुअल्स हैं वो बहुत कम हैं, उनकी संख्या अप्रॉक्सीमेटली 56 ही बताई जाती है और उनमें से भी 10 कोरोना पॉजिटिव मिले हैं, मतलब कि उन्हें थ्रेट हो सकता है। इसीलिए ये जो PVTGs हैं वो न्यूज़ में आए। ये ट्राइबल ग्रुप्स में जो ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं उन्हें PVTG कहा जाता है। इनकी पॉपुलेशन स्टैग्नेंट है या डिक्लाइन कर रही है, low level of literacy, pre agricultural level of technology और इकोनॉमिकली बैकवर्ड, ये चार क्राइटेरियाज हैं जिनके बेसिस पे इन्हें डिटरमाइन किया जाता है। ये रिमोट लोकेलिटीज़ में रहना पसंद करते हैं, इनका इंफ्रा बहुत ही पुअर होता है। कुछ एडिशनल बातें डिस्कस करते हैं। 1973 में देबर कमीशन का गठन किया गया था, जिनसे कहा गया था कि आप कुछ जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं उनके लिए एक अलग कैटेगरी बनाइए जो ज़्यादा बैकवर्ड हैं। तो उन्होंने PTG, primitive tribal group, इस एक कैटेगरी का निर्माण किया। 1975 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो कुछ अन्य वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स थे उन्हें इकट्ठा करने का मसौदा तैयार किया और 52 ऐसे ग्रुप्स को अलग किया गया ट्राइबल कम्युनिटी से। उन्हें नाम दिया गया, इनफैक्ट नाम तो उनका PTG ही था, बट ये वल्नरेबल थे, मतलब पार्टिकुलरली वल्नरेबल थे, ये नाम इन्हें बाद में दिया जाएगा। इसके बाद देखिए 1993 में 23 और ग्रुप्स को इसमें ऐड किया गया, अभी उनकी संख्या बढ़ के 75 हो गई। 18 स्टेट्स में आपको मिलेंगे। उड़ीसा में 13 कम्युनिटीज़ ऐसी मिलेंगी, ट्राइबल ग्रुप्स ऐसे मिलेंगे, और आंध्र प्रदेश में 12, तो सबसे ज़्यादा आपको उड़ीसा में मिलेंगे। 2006 में जो PTG ये नाम पहले हुआ करता था, प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप, इसका नाम बदल के PVTG रखा गया, पार्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप। ये इनके चार पैरामीटर्स हैं जो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। जो अगला प्रश्न है वो पुलिक्कली के बारे में है। ये कई बार न्यूज़ में देखा जाता है, एक प्रकार का फोक आर्ट है जो कि इंजॉयमेंट के लिए परफॉर्म किया जाता है। आपको बताना है कि किस स्टेट में परफॉर्म किया जाता है। ऑप्शंस हैं वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, केरला, कर्नाटका। सही जवाब बताइए। अगर आपने अपना सही जवाब सोच लिया हो तो बात करेंगे। देखिए थोड़ा सा गेस आप नाम से भी लगाया करिए। कली, पुटुक्कली, आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये नाम वेस्ट बंगाल से तो बिलोंग नहीं करेगा और उड़ीसा में भी ऐसे नाम रेयर होंगे। मतलब ये नाम आपको केरला या कर्नाटका इन्हीं दोनों में से कहीं मिलेगा। इस प्रकार के नाम तो आपको साउथ इंडिया में मिलते हैं, केरला कर्नाटका जैसे स्टेट्स में। तो आप इन दोनों को तो इस नाम के बेसिस पर एलिमिनेट कर सकते हैं। आपका केस फिफ्टी फिफ्टी का हो जाएगा। अब इन दोनों में से एक चुन लीजिए, बाकी भगवान की मर्जी, सही निकलना होगा तो निकल जाएगा। वैसे इसका जो सही जवाब है वो सी है, केरला। देखिए पुलुक्कली जो है कलरफुल पार्ट है ओनम सेलिब्रेशन का थिरुस्सुर में। अभी इस बार उसे ऑनलाइन परफॉर्म किया गया कोविड नाइन्टीन की वजह से। पहले इसे ओनम सेलिब्रेशन के दौरान परफॉर्म किया जाता था केरला में। तो सी आपका जवाब हो गया। ओनम के ओकेशन पे सेलिब्रेट करते थे। एक नालम ओनम होता है जो कि fourth day of Onam celebration का होता है, वहाँ पर इसे परफॉर्म किया जाता है पार्टिकुलरली। पुलुक्कली का मतलब होता है प्ले ऑफ टाइगर्स। तो टाइगर हंटिंग के आसपास ये जो पूरा प्ले है वो आपको, या जो ये परफॉर्मेंस है वो आपको मिलता है। जो अगला प्रश्न है वो India UN development partnership fund के बारे में है। पहला स्टेटमेंट ये है कि इसे वर्ल्ड बैंक के द्वारा मैनेज किया जाता है और इसे इंप्लीमेंट किया जाता है वर्ल्ड बैंक के द्वारा यूनियन ऑफ इंटरनेशनल एसोसिएशन के कोलैबोरेशन के साथ। और दूसरा यह है कि इसका उद्देश्य जो एफर्ट्स डेवलपिंग कंट्रीज कर रही हैं 2030 का जो एजेंडा है हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, उसकी ओर है। ठीक है, बताइए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, कौन सा इनकरेक्ट है। अगर आपने अपना सही जवाब सोच लिया हो तो बात करेंगे। यहाँ पर देखिए जो सही जवाब है वो है टू ओनली। दूसरा तो सही है लेकिन पहला गलत है। पहला गलत इसलिए है because इसे मैनेज किया जाता है United Nations Office for South South Cooperation के द्वारा। न्यूज़ में इसलिए था because अभी हाल ही में इंडिया ने 15.46 मिलियन डॉलर कंट्रीब्यूट किए हैं सपोर्ट, ताकि उसका इस्तेमाल डेवलपिंग नेशंस को सपोर्ट करने के लिए किया जा सके। India UN development partnership fund की बात करें तो एक प्रकार का डेडिकेटेड फंड है जो कि United Nations Fund for South South Cooperation के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था 2017 में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसे सपोर्ट करती है और इसी की जो United Nations Office for South South Cooperation है वही इसे मैनेज भी करते हैं। फंड का जो एक मेन उद्देश्य है वो ये है कि जो एजेंडा है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, जिसे हमें 2030 तक अचीव करना है, उसे हम रियलाइज़ कर पाएँ। जो अगला प्रश्न है वो एक स्पीसीज़ के बारे में है। कुछ इन्फॉर्मेशन आपके सामने है। पहला ये है कि इसे टॉर पुटीतोरा के नाम से भी जाना जाता है। ये एक प्रकार की इंडेंजर्ड स्पीसीज़ है जो कि आपको रैपिड स्ट्रीम्स में मिलेगी, मतलब जहां पर बहाव बहुत तेज होगा, रिवराइन पूल्स में मिलेगी, लेक्स में मिलेगी, और ये सभी जो हिमालयन रीजन में है वहाँ पर। ठीक है, ये ऑमनीवरस स्पीसीज़ है, मतलब सब कुछ खा पी लेती है। जनरली ये आपको वाटर के सरफेस पर मिलते हैं, ऐसे वाटर के जहाँ पर टेम्परेचर 13 से लेकर 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास हो। ये इन्फॉर्मेशन किसके बारे में दी गई है यही आपको बताना है। क्या हम साइवेट के बारे में बात कर रहे हैं, गोल्डन महसीर के बारे में बात कर रहे हैं, बैथिनोमस रक्सासा के बारे में बात कर रहे हैं, या फिर हॉर्स शो क्रैब के बारे में बात कर रहे हैं। आपको ये नाम भले ही अजीब लगे, लेकिन अगर ये नाम न्यूज़ में है तो आपको पता होने चाहिए।
बी इसका सही जवाब है। We are talking about golden mahseer. ये मछली की एक प्रजाति है। यहाँ देखिए गोल्डन कलर में होती है ये महसीर। रिसर्चर्स ने जो department of zoology Andhra, Andhra university के हैं, उन्होंने एक रेयर फिश महसीर को अभी सिलेरू रिवर है वहाँ पर, उसके अपर पार्ट में आइडेंटिफाई किया, वहाँ पर उन्हें मिला। इसे टॉप पुटीतोरा या पुटीतोरा महसीर के नाम से, हिमालयन महसीर, गोल्डन महसीर, कई सारे नामों से जाना जाता है। गोल्डन कलर इसका होता है, that's why इसे गोल्डन महसीर कहा जाता है। ये आपको इंडस गंगेस और ब्रह्मपुत्रा बेसिन में मिल जाएगी। थ्रीटेंड है हैबिटेट लॉस की वजह से और इनकी पॉपुलेशन कुछ समय में 50% तक कम हो गई है। जो अगला प्रश्न है वो वाइल्ड पोलियो के बारे में है। पहला स्टेटमेंट ये है कि ये हाईली इन्फेक्शियस डिसीज़ है जो कि एक वायरस से फैलती है। दूसरा यह है कि वायरस का ट्रांसमिशन पर्सन टू पर्सन हो सकता है, मेनली फेशियल ओरल रूट से। और तीसरा यह है कि इसका कोई क्योर नहीं है, केवल रोका जा सकता है। बताइए कौन सा सही है, कौन सा गलत है। अगर आपने अपना जवाब सोच लिया हो तो मैं बता दूँ कि यहाँ पर तीन के तीनों ही स्टेटमेंट जो दिए गए हैं वो करेक्ट हैं। अफ्रीकन रीजनल सर्टिफिकेशन कमीशन ने, जो कि एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, उन्होंने अभी अफ्रीका को वाइल्ड पोलियो से फ्री डिक्लेयर किया। यह हाईली इन्फेक्शियस डिसीज है, that's true, और वायरस के द्वारा होती है। इसमें देखिए टोटल पैरालिसिस भी हो सकता है कुछ ही घंटों के भीतर, काफ़ी खतरनाक है। जो बाकी के स्ट्रेन्स हैं पोलियो के उनके कंपैरिजन में ये पर्सन टू पर्सन ट्रांसमिट होती है, ये इसे और भी ज़्यादा खतरनाक बना देती है। प्रिवेंशन तो ये है कि कोई क्योर नहीं है, पहले ही वैक्सीनेशन कर दिया जाए तो ही बचाया जा सकता है। पोलियो को क्या इरेडिकेट किया गया है? देखिए तीन इसके स्ट्रेन्स पाए जाते हैं लार्जली पोलियो के, जिनमें से दो तो पूरी तरीके से अभी मतलब एलिमिनेट कर दिए गए हैं। जो वाइल्ड पोलियो वायरस है ये थोड़ा ज़्यादा खतरनाक हो जाता है, जिसे वर्ल्ड वाइड अभी इरेडिकेट किया गया है। अफ्रीका जो है उसे अभी हाल ही में फ्री किया गया इससे, बाकी कुछ जगहों पर यह अभी भी बचा हुआ है, पूरी तरीके से तो दुनिया से ख़त्म नहीं हुआ है। अभी आपको अफगानिस्तान और पाकिस्तान में मिलेगी। अगला प्रश्न 2015 के पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट के बारे में है। दो स्टेटमेंट आपके सामने हैं। पहला यह है कि हाल ही में रशिया ने इसे फॉर्मली अडॉप्ट किया, और दूसरा स्टेटमेंट ये है कि इसका उद्देश्य ग्लोबल टेम्परेचर को 4 डिग्री सेल्सियस तक जो बढ़ना है उससे रोकना है प्री इंडस्ट्रियल लेवल तक, मतलब कि 4 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा ना बढ़ने पाए टेम्परेचर, उससे कम ही रहे। बताइए कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है, कौन सा इनकरेक्ट है। अगर आपने अपना जवाब सोच लिया हो तो बात करते हैं। देखिए टॉपिक कुछ समय पहले न्यूज़ में था, लेकिन इंपॉर्टेंट लगा तो आपके सामने क्वेश्चन फ्रेम कर दिया गया। पहला स्टेटमेंट करेक्ट है। रशिया ने इसे जब फॉर्मली अडॉप्ट किया था तब ये न्यूज़ आई थी काफ़ी हाईलाइट होके, क्योंकि रशिया एक इंपॉर्टेंट नेशन है, बहुत ज़्यादा पोल्यूशन को कॉन्ट्रीब्यूट करता है, इसीलिए ज़रूरी था कि वो इसे अडॉप्ट करें। अब देखिए यहाँ पर ग्लोबल टेम्परेचर 4 डिग्री सेल्सियस नहीं, आपको मतलब ये टॉपिक अक्सर न्यूज़ में रहता है तो हो सकता है आपने पढ़ा भी हो कि इसमें 2 डिग्री सेल्सियस के नीचे रखने की बात की गई है टेम्परेचर को। 4 डिग्री तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तब तक तो हम जलने भुनने लगेंगे, मतलब दिक्कत तो होने लग जाएगी। तो हमें तो और पहले ही इस टेम्परेचर को रोकना है, ठीक है। गर्मियों के समय में अभी आप देखिए धूप कितनी तीखी होने लगी है और इसका प्रभाव जो है वो काफ़ी वाइड स्प्रेड लेवल पे हमें देखने को मिलता है। इनफैक्ट धूप तो एक फिनोमेना है, जो टेम्परेचर होता है वो आपको कई सारे पर्सपेक्टिव से फील होता है, ठीक है। तो 2 डिग्री सेल्सियस के नीचे रोकने की आवश्यकता है अभी, उसी के लिए प्रयास किया जा रहा है इसमें।
तो रशिया ने अडॉप्ट किया, दैट्स ट्रू, और अब वो फाइनेंशियल रिसोर्सेज वगैरह भी अलोकेट करेगा डेवलपिंग कंट्रीज़ के लिए ताकि वो क्लाइमेट चेंज को अडॉप्ट कर सकें। रशिया ने इसे साइन किया था 2016 में। अब इससे काफ़ी इंपॉर्टेंट है पेरिस एग्रीमेंट में इसका पार्टिसिपेशन, because Russia एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्री है जो कि पोल्यूशन भी फैलाती है ज़्यादा। दूसरा स्टेटमेंट इनकरेक्ट इसलिए है because 2 डिग्री सेल्सियस की बात है, 4 की नहीं, वो भी प्री इंडस्ट्रियल लेवल पे। जो अगला प्रश्न है प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के बारे में है। पहला यह है कि इस अवार्ड को 1996 में इंस्टीट्यूट किया गया था और तब इसे national child award for exceptional achievement के नाम से जाना जाता था। और दूसरा ये है कि इसमें किसी भी, कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसने चाइल्ड डेवलपमेंट, चाइल्ड प्रोटेक्शन और चाइल्ड वेलफेयर के लिए अच्छा काम किया होता है इस फील्ड में, उन्हें सम्मानित किया जाता है। सही जवाब बताइए। सही जवाब अगर आपने सोच लिया हो तो बात करेंगे। यहाँ पर जो पहला स्टेटमेंट है दैट्स ट्रू, लेकिन दूसरा इनकरेक्ट है क्योंकि इसमें उन बच्चों को पुरस्कार दिया जाता है जिन्होंने इनोवेशन, स्कॉलिस्टिक या scholastic achievement, bravery, social services, art and culture, sports, इसमें बहुत अच्छा काम किया होता है। अभी नॉमिनेशंस बुलाए गए थे, दैट्स वाई ये न्यूज़ में था। इससे पहले जो है वो national child award for exceptional achievement के नाम से पुकारा जाता था। अगला प्रश्न यूएन वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन के बारे में है। इन्होंने अपने एफर्ट्स को अभी थोड़ा बढ़ा दिया गया है। अगला प्रश्न यूएन वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन एग्रीगेट्स के बारे में है। उन्होंने अपने एफर्ट्स थोड़े बढ़ा दिए हैं। आपसे पूछा गया है कि ये एनुअली किसको रिपोर्ट करते हैं? International civil aviation organisation, UN general assembly, world trade organisation या UN economic and social council. सही जवाब इसका डी है। ये रिपोर्ट करते हैं एनुअल लेवल पे UN economic and social council को। इन्होंने अभी जो टूरिज्म सेक्टर है उसका ब्यौरा दिया कि 320 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है अभी जनवरी से लेकर मई के बीच में। 2009 में जब पूरी दुनिया में क्राइसिस आया था उस समय जो नुकसान हुआ था ये उसका 3 गुना है। ये कई तरीके के प्रयास करते हैं कि जो दुनिया में टूरिज्म सेक्टर है वो बढ़िया से रन करता रहे और कोड ऑफ एथिक्स वगैरह को फॉलो किया जाए टूरिज्म में। जो अगला प्रश्न है वो ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स के बारे में है। कौन रिलीज करता है पूछा गया है। World economic forum, IMF, world bank या डब्ल्यूटीओ। सही जवाब बताइए। सही जवाब अगर आपने सोच लिया हो तो इसका सही जवाब सी है, वर्ल्ड बैंक इसे रिलीज करता है और इसमें 157 कंट्रीज़ का जो डेटा है उसे कैलकुलेट किया जाता है। जो अगला प्रश्न है वो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के बारे में है। यहाँ पर आपसे पूछा ये गया है कि इसके 3 बेसिक डायमेंशंस होते हैं। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा डायमेंशन उन 3 बेसिक डायमेंशंस में से है और कौन सा नहीं है। 4 ऑप्शंस हैं आपके पास, मतलब 4 पॉइंटर्स हैं। Life expectancy, education, healthy environment या पर कैपिटा इनकम। सही जवाब बताइए। अगर आपने सही जवाब सोच लिया हो तो बात करते हैं। देखिए इसका सही जवाब होगा लाइफ एक्सपेक्टेंसी, एजुकेशन और पर कैपिटा इनकम। आप इसे याद रखने के लिए, चूंकि एचडीआई बहुत इंपॉर्टेंट है, एक कोड होता है लाई, मतलब एचडीआई में जो बताया जाता है सब झूठ बताया जाता है, ऐसा आप बोल सकते हैं याद रखने के लिए। L for life expectancy, I for income और ई फॉर एजुकेशन, इससे आपको याद रह जाएगा। सही जवाब 1 2 एंड 4 निकलेगा, दैट विल बी सी।
ये पैरामीटर्स तो हमने देख ही लिए। तो देखिए सी एस यू कोर्स अभी लॉन्च किया गया है हाल ही में, तो आप बहुत लेट नहीं हुए हैं। ये कोर्स थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त से स्टार्ट हुआ है, तो दो तीन दिन की क्लासेस हुई हैं। आप चाहें तो अभी आप इसे स्टार्ट करके अपना जो कोर्स है वो विद इन एट मंथ कंप्लीट कर सकते हैं और सिविल सर्विसेज 2021 के एग्जामिनेशन में बहुत ही अच्छी कंडीशन में रह सकते हैं। इसको एक्सेस करने के लिए आप OnlyIAS के एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं या फिर वीड डॉट OnlyIAS डॉट इन पर भी जा सकते हैं। कल के मैपिंग के पार्ट में भी आप रिपोर्ट्स एंड एस एस सी तैयार रखिएगा, वहीं से आपसे प्रश्न पूछेंगे। इस सेशन में यहाँ पर रुकेंगे। अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you very much.